इवनिंग दोस्तों, जब मैं आज आपसे ये चर्चा करने आया हूँ कि अपने बारे में introduction कैसे दें, तो मैं इन सब चीज़ों पे भी चर्चा करूँगा कि अ, सबसे पहले क्या शब्द बोलना चाहिए और क्या नहीं बोलना चाहिए। तो मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि आज आप ये मेरा वीडियो देख के आप ये कभी नहीं भूलेंगे कि introduction कैसे देना है। और ये आपने एक चीज़ सुना ही होगा कि first impression is the last impression. तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले जो है, अगर आपका इम्प्रेशन अच्छा रहेगा तो इंटरव्यू भी अच्छा जाएगा। सो that आप जो है, मैं जैसे बोल रहा हूँ वैसे आपको इंटरव्यू देना है। तो सबसे पहले दोस्तों क्या करना है आपको, सबसे पहले ये करना है कि आपने जैसे भी नाम बताना है तो कभी भी जो है आपने my self Ram या my self ये श्याम ऐसे कभी आपको नहीं बोलना है। आपको सबसे पहले बोलना है I am Ram, I am Ram and I belong to Delhi. जैसे आप दिल्ली से बिलोंग करते हैं तो आपको ये बोलना है I belong to Delhi, मतलब मैं दिल्ली से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं राम हूँ और मैं दिल्ली से ताल्लुक़ रखता हूँ। तो आपको ऐसे बोलना है। सबसे पहला सेंटेंस क्या होगा, I am Ram and I belong to Delhi, ठीक है, ऐसे आपको बोलना है। फिर दूसरा सेंटेंस क्या होगा दोस्तों, दूसरा सेंटेंस ये होगा, अब उस आपको पहले अपना शिक्षा से जुड़ा हुआ बताना है। जैसे मैं आपको बोलता हूँ कि जैसे I have completed my schooling education in Delhi government schools, मतलब मेरी प्रारंभिक जो स्कूल की शिक्षा रही है वो दिल्ली के सरकारी स्कूल में हुई है। तो आपने क्या बोलना है, I have done in schooling education in Delhi, ठीक है। तो और उसके बाद थर्ड लाइन ये रहेगी आपकी and <clears throat> there after, there after का मतलब होता है इसके बाद, ठीक है दोस्तों। तो आपको इसके बाद ये बोलना है कि there after, तो आप ये बोलोगे thereafter I have done, I have done diploma in electrical engineering from Guru Tegh Bahadur engineering college of Delhi, board of technical education Delhi. आपको सेकंड थर्ड लाइन जो है ये बोलनी है कि मतलब आपने डिप्लोमा कौन से साल में किया है, ये को ये भी बताना है कि कौन से ईयर में करना है। तो आपने ये बोलना है उसमें कंप्लीटेड इन 2016 या 2015, ऐसे आपको बताना है, ठीक है। और इसके अलावा इसके बाद अगर कोई और आप एजुकेशन कर रहे हैं तो आपने ये बताना है कि I am pursuing दी, जैसे मान लीजिए कोई ग्रेजुएशन करना है, कर रहा है या कोई बीएससी कर रहा है, तो आप ये बोलेंगे वहाँ पे कि I am pursuing the graduation from, जैसे मान लो कोई इग्नू से कर रहा है तो ये बोलेगा Indira Gandhi national open university. I am pursuing the graduation in, मान के चलो कोई इंग्लिश में कर रहा है तो वो इंग्लिश बोल देगा, सब्जेक्ट बता देगा अगर शॉर्ट में बोलना है। अगर नहीं बोलना चाहता है that is okay, कोई दिक्कत नहीं है, वो खाली ऐसे ग्रेजुएशन भी बोल सकता है। तो पूरा सेंटेंस क्या बोलेगा, I am pursuing the graduation in English from Indira Gandhi National Open University. ठीक है दोस्तों, इतना शिक्षा से जुड़ा हुआ आपको चीज़ बोलना है। फिर उसके बाद क्या करना है, उसके बाद ये करना है कि आपने इसके बाद ये बताना है कि आपकी स्ट्रेंथ क्या क्या है। जैसे मैं जैसे बताता हूँ कि I am a hard working person, I am a goal oriented person, है ना। तो आपको इस तरीके से बताना है। दो तीन आपकी पंचुअलिटी क्या है, मतलब I am a every punctuality at every every play every day in life, है ना। तो आपने अपनी कुछ जो है एक स्ट्रेंथ जो होती है वो बतानी है। ठीक है दोस्तों, फिर आपने स्ट्रेंथ बता दिया। फिर अगला पॉइंट आपका ये होगा कि आपने जैसे कहाँ कहाँ एक्सपीरियंस लिया है कंपनी में, तो ये बताएंगे कि मैं इस कंपनी से अभी जुड़ा हुआ हूँ, है ना। जैसे मान के चलो मैं किसी अभी करंट के किसी A B C private limited में जुड़ा हुआ हूँ, तो मैं ये बताऊँगा I am working with A B C private limited and previous experience five year of D C private limited. मतलब जो भी पीछे की कोई कंपनी होगी तो हम उसमें बताएंगे कि पीछे की कंपनी में मेरा पाँच साल एक्सपीरियंस है। और आपने अगर इसको थोड़ा सा और बड़ा करना चाहते हैं तो ये डिपार्टमेंट भी बता देंगे कि कौन कौन से डिपार्टमेंट में आपने क्या क्या कार्य किए हैं वहाँ पे, जो जो आपकी जिम्मेदारियाँ थी। तो दोस्तों ये छोटा टाइम introduction है छोटा सा, जिसको आपने अगर इसको ध्यान कर लिया तो आगे आने वाले समय में कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी। और अगर इससे जुड़ा हुआ कोई भी सवाल हो तो मुझे मैसेज या कॉल या व्हाट्सएप पे मुझे ज़रूर पूछें, मैं उसका उत्तर ज़रूर दूंगा दोस्तों।